India vs Australia के फाइनल मैच में भारत ने यहाँ पर सबसे पहले टॉस किया था और लेकिन ऑस्ट्रेलिया ने टॉस जीतकर यहाँ पर पहले गेंदबाजी करने का फैसला लिया और उन्होंने फील्डिंग चुनी। यहाँ पर जो है पैट कमिंस से पता चल रहा था कि वो पहले यहाँ पर जो है गेंदबाजी करना चाहते थे, क्योंकि जानते हैं कि बाद में बैटिंग करना आसान रहेगा। इसी वजह से भारत की तरफ से कप्तान Rohit Sharma और शुभमन गिल की जोड़ी उतरती है। पूरा स्टेडियम लाखों दर्शकों से खचाखच भरा हुआ रहता है। दोनों ही मिलकर काफी शानदार तरीके से यहाँ पर बल्लेबाजी कर रहे होते हैं, लेकिन भारत को अपना पहला झटका चौथे ही ओवर में लग जाता है, जहां पर मिचेल स्टार्क की गेंद पर शुभमन गिल एक शॉट लगाने जाते हैं, लेकिन वो एडम जैम्पा के हाथों में कैच आउट हो जाते हैं। और यहां पर वो काफी ज्यादा अपने आप से गुस्सा भी होते हैं, क्योंकि उन्होंने सिर्फ चार रन ही बनाए थे और वो उसके बाद में पवेलियन लौट जाते हैं। लेकिन इसी के बाद में आते हैं virat kohli, जो कि बहुत ही अच्छे तरीके से यहाँ पर पारी को संभालने की कोशिश करते हैं। काफी देर तक Rohit Sharma और virat kohli की जोड़ी जमकर यहाँ पर खेलती है, लेकिन इसी के बाद में भारत को नौवें ओवर में यहाँ पर दूसरा झटका लग जाता है Rohit Sharma के तौर पर, जहां पर नौवें ओवर की चौथी गेंद पर ग्लेन मैक्सवेल एक ऐसा बड़ा गेंद डालते हैं जिसे शॉट मारने के चक्कर में Rohit Sharma यहां पर कैच आउट हो जाते हैं ट्रेविस हेड के हाथों में। Rohit Sharma 47 रन बना चुके थे और यहां पर अपनी हाफ सेंचुरी पूरी करने वाले थे। इसी चक्कर में वो एक बड़ा शॉट मारना चाहते थे, लेकिन यहां पर वो कैच आउट हो जाते हैं और सिर्फ 47 रन बनाकर वो पवेलियन की ओर लौट जाते हैं। अब virat kohli और श्रेयस अय्यर की जोड़ी यहां पर रंग जमाने उतरती है। सभी लोगों को श्रेयस अय्यर से काफी ज्यादा उम्मीदें होती है, लेकिन दोस्तों तभी अगले ही ओवर में भारत को तीसरा झटका लग जाता है, जहां पर श्रेयस अय्यर भी पैट कमिंस की गेंद पर कैच आउट हो जाते हैं। श्रेयस अय्यर काफी कॉन्फिडेंट होकर खेल रहे थे, लेकिन तभी पीछे जो स्लिप में खड़े होते हैं वहां पर वो आउट हो जाते हैं कैच की वजह से, और श्रेयस अय्यर यहां पर सिर्फ चार रन बनाकर पवेलियन लौट जाते हैं। श्रेयस अय्यर के आउट होते ही पूरे स्टेडियम के अंदर सन्नाटा छा जाता है, क्योंकि श्रेयस अय्यर बहुत ही अच्छा खेल रहे थे, लेकिन सिर्फ चार रन बनाकर आउट होते ही दर्शक थोड़े से निराश हो जाते हैं। लेकिन फिर virat kohli और केएल राहुल मिलकर दोनों काफी अच्छे तरीके से साझेदारी करते हैं। virat kohli काफी अच्छे तरीके से सिंगल और डबल ले रहे होते हैं और इसी तरीके से वो अपनी हाफ सेंचुरी भी पूरी करते हैं। और केएल राहुल भी यहाँ पर काफी संभल कर खेल रहे होते हैं, क्योंकि जानते हैं कि यहाँ पर जो ऑस्ट्रेलिया की टीम है वो बहुत ही तगड़ी टीम है, इसी वजह से वो संभल कर खेलते हैं। और यहाँ पर अब 28वें ओवर की तीसरी गेंद पर virat kohli एक शॉट मारने के चक्कर में डायरेक्ट बोल्ड आउट हो जाते हैं पैट कमिंस की गेंद पर। virat kohli ने चौपन रन बनाए भारत के लिए और अपनी इस पारी में उन्होंने चार चौके लगाए थे। बाकी सारे के सारे उन्होंने एक या दो रन लेकर ही अपनी हाफ सेंचुरी को पूरा किया। बाद में सर रविंद्र जाडेजा आ जाते हैं, जहां पर पहले के मैचों में पांच छह विकेट्स तक तो गिरने का सवाल ही नहीं था, लेकिन फाइनल के इस मैच में रविंद्र जाडेजा को भी बैटिंग करने के लिए उतरना पड़ जाता है। और यहाँ पर केएल राहुल और रविंद्र जाडेजा मिलकर किसी तरीके से थोड़े बहुत रन्स यहाँ पर बटोरने शुरू कर देते हैं, लेकिन इसी के बाद में विकेट्स की दोस्तों जैसे झड़ी लग जाती है भारत की तरफ से।
रविंद्र जाडेजा की यहाँ पर जो है दोस्तों 35वें ओवर के अंदर विकेट गिर जाती है। जॉस हेजलवुड की गेंद पर वो भी कैच आउट हो जाते हैं। रविंद्र जाडेजा ने सिर्फ 9 रन बनाए थे और उसके बाद वो पवेलियन लौट जाते हैं। केएल राहुल अकेले यहाँ पर अपने छोर से भारत को जिताने के लिए एक एक रन जोड़ना शुरू कर देते हैं। यहाँ तक दोस्तों भारत का स्कोर बहुत ही कम हो गया था और ऐसा लग रहा था कि यहाँ पर फाइनल में नहीं जीत पाएंगे, लेकिन दोस्तों केएल राहुल किसी तरीके से यहाँ पर डटे हुए थे। उन्होंने भी अपनी हाफ सेंचुरी को पूरा किया था, लेकिन फोर्टी फर्स्ट ओवर के अंदर वो यहाँ पर मिचेल स्टार्क की गेंद पर फिर से यहाँ पे कैच आउट हो जाते हैं जॉश इंग्लिश के ही हाथों में। जॉश इंग्लिश ने दोस्तों काफी सारे आज कैच पकड़े, इसी वजह से भारत का स्कोर कम रहा था। लेकिन यहाँ पर केएल राहुल ने अपनी इस पारी में 66 रन बनाए और एक चौका लगाया सिर्फ, बाकी सारे के सारे सिंगल और डबल लेकर इन्होंने अपनी इस पारी के अंदर शानदार प्रदर्शन किया। यहाँ पर दोस्तों सूर्य कुमार यादव और मोहम्मद शमी तक उतर जाते हैं आखिरी में और 47 ओवर तक सूर्य कुमार यादव खेलते हैं और मोहम्मद शमी भी यहाँ पर शुरुआत से ही खेलने की कोशिश करते हैं, लेकिन वो में सारे के सारे प्लेयर्स जल्दी आउट होने शुरू हो जाते हैं। मोहम्मद शमी जो है सिर्फ 6 रन बना पाते हैं और वो भी यहाँ पर मिचेल स्टार्क के हाथों कैच आउट हो जाते हैं। इसके बाद में दोस्तों जसप्रीत बुमराह उतरते हैं जो कि सिर्फ एक रन बना पाते हैं और यहाँ पर वो एडम जैम्पा की गेंद पर एलबीडब्ल्यू आउट हो जाते हैं। यहाँ तक दोस्तों भारत के काफी कम रन बने होते हैं, लेकिन इसके बावजूद भी सूर्य कुमार यादव पिच पर टिके हुए होते हैं और जो भी बॉलर यहाँ पर आता है वो यही कर रहा था कि सूर्य कुमार यादव को ज्यादा से ज्यादा बैटिंग देकर ज्यादा रन बनाए जा सके। और इसी तरीके से सूर्य कुमार यादव जो है 18 रन बना लेते हैं, लेकिन 47 ओवर में तीसरी गेंद पर वो जोश हेजलवुड की गेंद पर कैच आउट हो जाते हैं। उन्होंने अपनी पारी में 18 रन बनाए थे और इसी के बाद दोस्तों यहाँ पर कुलदीप यादव आखिर में बचे रहते हैं, जिन्होंने कि यहाँ पर सिर्फ 10 रन बनाए थे, लेकिन आखिर में वो भी रन आउट हो जाते हैं आखिरी ही गेंद पर। और इसी के साथ भारत का स्कोर पहुंच जाता है 240 10 विकेट्स के नुकसान पर। ऑस्ट्रेलिया को यहाँ पर भारत की तरफ से 241 का टारगेट दिया गया था। ऑस्ट्रेलिया की तरफ से सबसे पहले ओपनिंग करने आते हैं डेविड वार्नर और ट्रेविस हेड। दोनों ही मिलकर दोस्तों यहाँ पर कुछ बड़ा स्कोर यहाँ पे करने का प्लान करते हैं, लेकिन भारत के गेंदबाज इन्हें छोड़ने वाले बिल्कुल भी नहीं थे। शुरुआत से ही मोहम्मद शमी और जसप्रीत बुमराह ऑस्ट्रेलियन प्लेयर्स को यहाँ पर दबा कर रखने की कोशिश करते हैं। इसी वजह से सिर्फ पहले ही ओवर की यहाँ पे पहली गेंद पर मोहम्मद शमी डेविड वार्नर का विकेट ले लेते हैं। यहाँ पर जो है उन्होंने सिर्फ 7 रन बनाए थे, लेकिन एक शॉट मारने के चक्कर में वो भी कैच आउट हो जाते हैं virat kohli के हाथों में। डेविड वार्नर का विकेट गिरते ही सारे फैंस के यहाँ पर चिल्लाने की आवाज शुरू हो जाती है, सभी लोग काफी ज्यादा खुश होते हैं। लेकिन दोस्तों इसी के बाद में सरप्राइज तो अभी बाकी था, क्योंकि इसके बाद में आते हैं जसप्रीत बुमराह, जिन्होंने की चौथे ओवर की तीसरी गेंद पर मिचेल मार्श का विकेट ले लिया। बहुत ही बड़े प्लेयर माने जाते थे मिचेल मार्श, लेकिन उनका यहाँ पर विकेट लेते ही पूरे स्टेडियम के अंदर यहाँ पर सेलिब्रेशन शुरू हो जाती है। मिचेल मार्श ने सिर्फ 15 रन बनाए थे और वो यहाँ पे पीछे केएल राहुल के हाथों में कैच आउट हो जाते हैं। और इसके बाद दोस्तों क्या था, विकेट्स यहाँ पर गिरनी शुरू हो जाती है। स्टीव स्मिथ जो कि सिर्फ 4 रन बना पाते हैं, जसप्रीत बुमराह उन्हें भी एलबीडब्ल्यू आउट कर देते हैं छठे ओवर की आखिरी गेंद पर। स्टीव स्मिथ यहाँ पे रिव्यू भी नहीं लेना पसंद करते और सीधा पवेलियन की ओर लौट जाते हैं। लेकिन दोस्तों इसी के बाद में आते हैं मार्नस लेबुशेन, और जिसका डर था वही हुआ। ट्रेविस हेड और मार्नस लेबुशेन मिलकर इतनी अच्छी पारी खेलते हैं, चाहे वो चौके छक्के नहीं लगा रहे थे, इसके बावजूद भी वो एक एक दो दो रन ले लेकर अपनी जो पारी है उसे आगे बढ़ाते जाते हैं। और इसी क्रम में ट्रेविस हेड जो है यहाँ पर अपनी हाफ सेंचुरी भी पूरी करते हैं और सेंचुरी भी लगा देते हैं। मार्नस लेबुशेन भी इसी तरीके से ट्रेविस हेड को ज़्यादा बैटिंग देते हैं और उन्हें आगे बढ़ाते हुए खेलने लगते हैं और इसी के साथ वो भी अपनी हाफ सेंचुरी पूरी कर लेते हैं। लेकिन दोस्तों यहाँ पर आखिर में जाकर भारत की यहाँ पर हार हो जाती है, क्योंकि ट्रेविस हेड इतने अच्छे तरीके से खेल रहे थे कि कोई भी गेंदबाज उन्हें आउट ही नहीं कर पाया। हमारे सारे गेंदबाज ट्रेविस हेड और मार्नस लेबुशेन को आउट करने की काफ़ी ज़्यादा कोशिश कर रहे थे, लेकिन वो डट कर यहाँ पर ऑस्ट्रेलिया की टीम के लिए खेल रहे थे। लेकिन दोस्तों यहाँ पर आखिर में ट्रेविस हेड आखिरी ओवर के अंदर आउट हो जाते हैं, लेकिन उस तक कोई फ़ायदा पहुंचता नहीं है क्योंकि तब तक ऑस्ट्रेलिया जीत चुकी होती है। और इसी के साथ में ऑस्ट्रेलिया जो है इस फाइनल के साथ ही ओडीआई वर्ल्ड कप 2023 की चैंपियन भी बन चुकी है। दोस्तों आज के मैच में भारत ने पूरी कोशिश करी खेलने की, हमारे सारे जो बॉलर्स थे उन्होंने पूरी कोशिश करी। काफ़ी ज़्यादा इमोशनल सीन भी आज देखने को मिला मैच के बाद में, क्योंकि भारत ने एक भी मैच नहीं आ रहा था। जो भी आज मजाक उड़ाने वाला है वो कान खोलकर सुन लेना, क्योंकि भारत ने एक भी मैच नहीं आ रहा था। पहला मैच फाइनल में जाकर भारत आ रही है और इतनी मेहनत दोस्तों यहाँ पर अलग-अलग जगहों पर बैठकर बोलना बहुत बढ़िया बात होती है। और दोस्तों असल में रियलिटी बिल्कुल अलग होती है, जब ग्राउंड में खेल रहे होते हैं उन्हीं को पता होता है कि वो कितने प्रेशर में खेल रहे थे। उसके बावजूद भी हमारे बॉलर्स ने यहाँ पर जसप्रीत बुमराह ने 2 विकेट ले लिए थे, मोहम्मद शमी ने 1 विकेट लिया और Mohammed Siraj ने 1 विकेट लिया। इन सभी की काफ़ी ज़्यादा यहाँ पे अप्रिसिएशन की जरूरत है इन सभी को आज, क्योंकि इन सभी ने मिलकर भारत को हर मैच जितवाया है, चाहे वो यहाँ पर बैटिंग की बात करी जाए या फिर बॉलिंग की बात करी जाए। सभी प्लेयर्स हमारे टॉप फॉर्म थे, आज नहीं चल पाए, फाइनल में नहीं, नहीं चल पाए और आज का मैच हम लोग फाइनल में हार गए, इसका कोई दुख नहीं है। लेकिन जिस तरीके से भारत ने पूरे वर्ल्ड कप के अंदर हर टीम को यहाँ पर धूल चटाई, उसकी बहुत ज़्यादा यहाँ पर खुशी रहेगी।